आज के इस क्लास में हम लोग bihar SSC के लिए जीएस का प्रैक्टिस करने वाले हैं। ये practice set नंबर सात है, इससे पहले छः हो चुका है, तो अगर आप लोग कर लिए हैं तो अच्छी बात है, अन्यथा उन्हें भी कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन है वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग एग्जाम में अक्सर पूछा जा चुका है। तो जैसे कि पहला ही क्वेश्चन देखिएगा, तो पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह था। तो ये क्वेश्चन एंशिएंट का सबसे फेमस क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता है, आपको पीसीएस लेवल के एग्जाम तक में पूछा जाता है कि बंदरगाह कहाँ से मिला था, तो वो लोथल से मिला था। तो आपको पता होगा लोथल से मिला था, और ये गुजरात में पड़ती है, जिसको कि मिनी हड़प्पा भी कहा जाता है। और ये वर्तमान में जो है ये अभी साबरमती नदी के किनारे पड़ती है, जहाँ से कि, अ, सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम पे बंदरगाह मिला था। और हड़प्पा तो पहला शहर था, इसी के नाम पे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। कालीबंगा यहाँ से पकी हुई ईंट का साक्ष्य मिलता है। उसके बाद मोहनजोदड़ो ये सबसे बड़ा नगर था, ध्यान रखिएगा कि सबसे बड़ा नगर था। और मोह-, और, आ, सबसे बड़ा स्थल वो तो इंडिया में राखी गढ़ी है, लेकिन नगर जो है वो मोहनजोदड़ो। अगला क्वेश्चन था कि गौतम बुद्ध ने धर्मचक्र प्रवर्तन कहाँ आरंभ किया था। धर्मचक्र प्रवर्तन गौतम बुद्ध ने जो ये कहाँ से आरंभ किया था, यानी धर्मचक्र प्रवर्तन किसको कहा गया, जब वो पहला उपदेश जो दिया था उन्हीं को क्या कहा गया था, तो धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया था। तो पहली बार कहाँ दिए थे वो, तो ध्यान रखिएगा वो सारनाथ में दिए थे। तो इसका सही जवाब होगा सारनाथ में। अगला क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का संबंध किस घटना से है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की किस घटना से संबंध है इसका, तो डांडी यात्रा, इसी के दौरान सब है डांडी यात्रा स्टार्ट की गई थी सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरुआत करने के लिए। गांधी जी ने जो है डांडी यात्रा स्टार्ट की थी। और कब की थी, तो ये बारह मार्च से लेकर, अ, पाँच अप्रैल, यानी एक चौबीस दिन की ये यात्रा थी, उन्नीस सौ तीस में हुई थी। तो बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में स्टार्ट हुई थी और पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को सो ये डांडी पहुँचे थे। कहाँ से स्टार्ट हुई थी, तो ये साबरमती आश्रम से स्टार्ट हुई थी। गांधी जी ने अठहत्तर अनुयायियों के साथ इनको स्टार्ट किया था। तो डिटेल में आपको थ्योरी क्लास में मिल जाएगी, अन्यथा हम लोग थोड़ी थोड़ी एक्सप्लेनेशन साथ साथ देखते चलेंगे। नो डाउट आर्ट्स का क्वेश्चन है, आप प्रैक्टिस करके भी अच्छी तैयारी कर सकते हैं, तो आप बिंदास कीजिए। बोल रहा है कि लाला हरदयाल का संबंध किस क्रांतिकारी संगठन से था। ये भी काफ़ी क्वेश्चन अच्छा है, मतलब कई बार अगर हमारे साथ सेट लगा रहे होंगे तो आपको पता होगा, ये भी कई बार रिपीटेशन है कि लाला हरदयाल, तो ये गदर पार्टी की स्थापना की थी, और कब की थी, तो उन्नीस सौ तेरह में। उन्नीस सौ तेरह में जो है इन्होंने गदर पार्टी की स्थापना की थी। अक्सर डेट भी पूछता कि गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ तेरह में, और लाला हरदयाल सिंह ने किया था। जब भारत को अपनी आज़ादी मिली तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो आज़ादी के समय जो थे वो भारत के, ए, कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो वो आचार्य कृपलानी थे। तो ऑप्शन बी इस करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका कि आचार्य कृपलानी थे। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय कौन था? ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय। हाँ तो भारत का जैसे कि जानते हैं कि पहले गवर्नर हुआ, फिर बाद में गवर्नर जनरल बना, उसके बाद जाकर वायसराय बनाया गया। तो पहला वायसराय कौन बना? तो वो लॉर्ड कैनिंग। याद रखिएगा, पहले वायसराय का नाम क्या था? तो लॉर्ड कैनिंग। और ये कब चेंज हुआ था? तो जब अठारह सौ संतानवे का क्रांति हुई थी, उसके बाद जाके अठारह सौ अंठावन में जब ब्रिटिश के तरफ से मतलब कंपनी का शासन ख़त्म करके सीधे ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा जब शासन किया है, मतलब ब्रिटिश ताज का शासन है, तो उसके बाद गवर्नर जनरल का जो पोस्ट है उसको नाम बदल के वायसराय कर दिया गया। तो उस समय कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। तो पहला वायसराय कौन बने? लॉर्ड कैनिंग। ध्यान में रखिएगा इसको। चिपको आंदोलन का आरंभ हुआ, तो चिपको आंदोलन जानते हैं कि सुंदर बहु सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा किया गया था। और ये कहाँ से हुआ था? तो ये उत्तराखंड में स्टार्ट हुई थी। तो सही जवाब हो जाएगा उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटेन द्वारा चीन विजय की शुरुआत हुई थी। तो ब्रिटेन द्वारा चीन विजय की शुरुआत किस युद्ध से माना जाता है? तो अफीम अफीम युद्ध से। तो सही जवाब हो जाएगा अफीम युद्ध से। अगला क्वेश्चन है इंग्लैंड में किस तरह, किस वर्ष में ग्ले ग्लोरियस रेवोल्यूशन गौरवशाली क्रांति हुई? तो इंग्लैंड में जो जैसे अपना में अपने देश में कई सारी क्रांति हुई, तो उसी तरह बोल रहा है कि ब्रिटेन में गौरवशाली क्रांति कब हुई थी? तो याद रखिएगा ये गौरवशाली क्रांति जो है ये आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस सॉरी सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुई थी। तो सही जवाब होगा सोलह सौ अट्ठासी में। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये भी अक्सर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, पूछा जाता है। दो चार फेमस समिति रहे हैं। जानते हैं कि संविधान सभा में जब संविधान का निर्माण हो रहा था तो उसमें कई सारी समितियां बनाई गई थी। कुछ कुछ का आपको याद रखना, जैसे कि प्रारूप समिति हो गया, वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। उसी तरह एक झंडा समिति थे जिसके कि राजेंद्र प्रसाद थे, और तीन चार है, उसको आप लोग देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान कब अपनाया गया? तो ध्यान रखिएगा कि भारत का संविधान कब अपनाया गया, तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, याद रखिएगा, क्योंकि इसी दिन जो है हमारा संविधान बन के तैयार हो गया था और उसके छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, आ, लेकिन इसको लागू कब किया गया? तो वो 26 जनवरी 1950 को, जो कि आज का दिन है। आ, तो लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। और अक्सर इसमें पूछा जाता है कि जब हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही तैयार हो गया तो, तो एक महीना बाद लागू करने का क्या रीज़न था? तो इसका रीज़न ये था कि कांग्रेस ने 1930 में जो है 26 जनवरी के दिन को ही स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था, इसलिए उन्होंने इन निर्णयों को यादगार रखने के लिए एक महीना बाद संविधान को लागू करके आ, किया गया, ताकि उस दिन को याद रखा जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि समवर्ती सूची के अंतर्गत निम्न में से कौन सा विषय आता है? जानते हैं कि हमारा सूची मतलब आ, सारे विषयों को जो है तीन सूची में बांटा है, राज्य सूची, उसके बाद जाके समवर्ती सूची, उसके बाद आता है केंद्रीय सूची। तो समवर्ती सूची में कौन सी आती है? तो ट्रेड यूनियन जो है ना, ये समवर्ती सूची में आती है। यानी समवर्ती सूची ऐसी होती है जिसपे राज्य और केंद्र दोनों सर, दोनों सरकारी दोनों जो है इस विषय पे कानून बना सकती है, उसको समवर्ती सूची करते हैं। तो ट्रेड यूनियन इसमें सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तेरह नंबर, एक मिनट, हम्म, तेरह नंबर की भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता शामिल नहीं है। अगर आप लोग को आंसर पता होगा तो कोशिश कीजिएगा आंसर देने का। तो भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता शामिल नहीं है। हड़ताल करने का अधिकार ये तो रहता है। दूसरा है कि मौन रहने का अधिकार, तो ये भी भाषण अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। अगर आप मौन रहना चाहते हैं तो आप मौन रहिए। और प्रेस की स्वतंत्रता, ये भी हमारे संविधान में है कि प्रेस की स्वतंत्रता होगी, लेकिन सरकारी गतिविधियों के बारे में जानने का अधिकार ये नहीं दिया गया, क्योंकि इसमें कई सारी चीज़ सुरक्षा संबंधी अच्छी बातें आ जाती हैं, तो इसलिए ये अधिकार नागरिकों को नहीं है। बाकी भाषण और अभिव्यक्ति में हड़ताल भी कर सकते हैं, आप चुप भी रह सकते हैं और प्रेस की भी स्वतंत्रता है। तो सही जवाब सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है, तो भारत का राष्ट्रपति का चुनाव जो है जानते हैं कि प्रत्येक पाँच वर्ष में किया जाता है, पाँच वर्ष का इसका कार्यकाल होता है राष्ट्रपति का। तो इससे संबंधित और क्या रख सकते हैं, चलिए आगे क्वेश्चन आएगा तो देखते जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति का अधिकार डैश को देता है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि भारत का महान्यायवादी का नियुक्ति कौन करता है। तो जानते हैं कि महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है, तो वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। और इसका कौन से आर्टिकल में दिया गया है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है कि महान्यायवादी जो है वो किस आर्टिकल में, तो आर्टिकल छिहत्तर में आती है और इसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इसका ऑप्शन आगे होगा, देख लेते हैं, एक मिनट थोड़ा सा रीअरेंज करने दीजिए। हाँ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर की निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी समिति चुनाव सुधार से संबंधित नहीं है, यानी चुनाव सुधार से संबंधित कौन सी नहीं है। तो ध्यान रखिएगा कि दिनेश गोस्वामी समिति, ये भी चुनाव सुधार से मतलब इसको भी है चुनाव से रिलेटेड ही ये समिति बनाई गई थी। और इंद्रजीत गुप्ता समिति भी और तारा कुंडे समिति, ये सब भी जो है चुनाव आयोग से मतलब चुनाव आयोग में सुधार के लिए बनाई गई थी। लेकिन वाई के अघन समिति जो थे ये नहीं थे, तो इसका सही जवाब जो ये हो जाएगा आपका।
अगला क्वेश्चन है कि महापौर निम्नलिखित में से किसका प्रमुख होता है? तो जानते हैं कि महापौर किसका होता है, तो नगर निगम का होता है। तो सही जवाब हो जाएगा नगर निगम का। महापौर किसका प्रमुख होता है? तो नगर निगम का। बोल रहा है कि आई वी एम का मतलब है, E V M, sorry E V M, E V M का मतलब क्या होता है? तो ई वी एम का मतलब क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होता है उसका पूरा नाम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। और इससे रिलेटेड है कि जैसे इसको ई वी एम का जो प्रयोग है इंडिया में सर्वप्रथम कब किया गया था? तो ये डेट अक्सर पूछता है, नाइनटीन एट्टी टू में, उन्नीस सौ बिरासी में किया गया था, जो कि केरल में किया गया था। और पूरे देश में कब लागू किया गया था पहली बार? तो उन्नीस सौ नवासी में। याद रखिएगा उन्नीस सौ बिरासी में सिर्फ केरल में किया गया था, क्योंकि कोई भी नया चीज़ जब लागू होती है तो सीमित दायरा में होती है, ताकि वहाँ से परीक्षण किया जा सके कि ये सफल रहेगी कि नहीं। उसके बाद जाकर उन्नीस सौ नवासी में जो इनको पूरे देश में लागू किया गया था। तो ई वी एम का क्या होता है? Electronic voting machine. आगे का क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार में वर्तमान महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? तो आ, ये तो स्मृति ईरानी है। और आपको एग्जाम से पहले ये देख के जाना है कि कौन आ, कौन क्या है, मतलब मिनिस्टर वाला देख लीजिएगा लिस्ट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी हमारे सौरमंडल के एक ग्रह के रूप में गणना नहीं होती है? तो जानते हैं कि प्लूटो को जो है ग्रह में अब नहीं गिना जाता, इसको निकाल दिया गया, तो सही जवाब जाएगा प्लूटो को। अगला क्वेश्चन है कि भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से गुजरती है? तो भूमध्य रेखा जो है ये जिस देश से गुजरती है, तो दिए गए ऑप्शन के अनुसार देखिएगा तो ये आपका तेरह देश से टोटल गुजरता है, जैसे कि ब्राज़ील हो गया, कोलंबिया हो गया। तो इसमें जो है ना सही ऑप्शन हो जाएगा आपका केन्या, केन्या से भी ये गुजरती है, तो सही जवाब होगा केन्या। ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का भूमध्य रेखा देख लीजिएगा, उसके बाद जाके हमारे इंडिया से कर्क रेखा गुजरती है, तो उसके बाद ये अक्सर पूछता है कि वो किस किस स्टेट से गुजरती है, तो ये देख लीजिएगा। इसमें तेरह टोटल देश आते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर दो महाद्वीपों में फैला हुआ है? तो कौन सा शहर जो दो महाद्वीपों में फैला हुआ, तो इस्तांबुल जो है, इस्तांबुल ये दो शहरों में, मतलब दो महाद्वीपों में फैला हुआ है। तो और ये इस्तांबुल कहाँ, तुर्की में पड़ती है, जो कि दो महाद्वीप में पड़ती है, तो याद रखिएगा इस्तांबुल है। अगला क्वेश्चन है कि फर वनस्पति निम्न में से किससे संबंधित है? तो सही जवाब होगा फर किससे संबंधित है, तो ये आपका अल्पाइन वन से संबंधित होती है, अल्पाइन वन में पाया जाता है, तो सही जवाब होगा अल्पाइन। अल्पाइन क्या होता है कि हिमालय में जो 25 से 35 मीटर की रेंज में जो वन पाया जाता है उसको अल्पाइन वन कहा जाता है, और इसी में फर वनस्पति पाई जाती है। अक्सर आपसे पूछेगा जैसे मैंग्रोव में कौन सा, दो चार फेमस फेमस नाम होते हैं सब में, वो वृक्ष का नाम आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी नदी याद रखिएगा वो आपका अमेजन है, तो सही जवाब होगा अमेजन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमेजन, ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग अमेजन है, अन्यथा आप देखिएगा तो नील नदी सबसे लंबी नदी है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका अमेजन होगा। गंगा नदी सफाई कार्यक्रम के साथ सहयोग कर रहा है, तो इंडिया में जो गंगा नदी साफ सफाई कार्यक्रम चल रहा है उसमें किस देश की सहयोगी है, भागीदारी है, तो जर्मनी की, तो सही जवाब होगा जर्मनी। अगला क्वेश्चन है कि मुर्गियों एवं अंडों का अत्यधिक उत्पादन होना क्या कहलाता है, तो ये कौन सी क्रांति कहलाती है, तो ये रजत क्रांति। ये आपके प्रीवियस ईयर में भी कई सारे, मतलब जो भी पाँच छः सेट हैं हमने प्रीवियस ईयर भी आपको करा रखा है, अगर आप कर लिए हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो कोशिश कीजिएगा पहले उसी को करने का और उसको एक बार ज़रूर करना है। तो ध्यान होगा कि ये क्वेश्चन दो चार बार पूछा गया है आपके प्रीवियस ईयर में भी, Bihar SSC के ही बात कर रहा हूँ मैं, अन्यथा अलग अलग एग्जाम में तो पूछा ही गया होगा। निम्न में से कौन सी बागान फसल नहीं है, तो जानते हैं कि मोटे अनाज जो है ये बागान फसल नहीं है, बाकी काजू, कॉफ़ी, चाय ये बागान फसलें होती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी रबी फसल नहीं है, तो आ, सरसों, गेहूँ और चना ये रबी फसल होती है। आ, चावल जो है ये रबी फसल नहीं है, अन्यथा ये बल्कि ये खरीफ फसल है, ध्यान रखिएगा ये खरीफ फसल है क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा चाहिए और पानी कब होती है, तो जून जुलाई के टाइम में होती है। अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की सर्वोच्च साक्षरता दर है, तो भारत में सबसे साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है, तो वो केरल है, आपको पता होगा। और कितना परसेंट है, तो 94%, ध्यान रखिएगा कि 94% जो है केरल का साक्षरता दर है। और इसमें हाँ, आगे देखते जाएंगे क्योंकि कई सारा क्वेश्चन है, तो आपको हर हाँ, मतलब लगभग कॉन्सेप्ट आपको आ जाएगी धीरे धीरे क्वेश्चन करते करते। सही चल रहा है I think सब चीज़। रॉबिन्स के अनुसार निम्न में से कौन केंद्रीय आर्थिक समस्याओं के लिए उत्तरदायी नहीं है? असीमित आवश्यकताएं, दुर्लभ साधन, साधनों के वैकल्पिक उपायों, संसाधनों की मध्यपूर्व पूरकता। तो असीमित आवश्यकताएं, ये इसका जो है सही जवाब हो जाएगा। असीमित आवश्यकताएं कहने का मतलब है कि आ, तो असीमित आवश्यकताएं इसका सही जवाब होगा क्योंकि देखिएगा तो 1991 में जो है 1991 में इंडिया में जो है वो आर्थिक मंदी आई हुई थी, आर्थिक समस्या आई हुई थी। तो उस समय जो है अंतर्राष्ट्रीय मॉनेटरी फंड से ऋण लिया गया था और ये केंद्रीय इसमें बताया गया था कि असीमित आवश्यकताएं जो रॉबिन्स के थ्योरी के अनुसार है कि असीमित आवश्यकताएं के अनुसार ये आर्थिक समस्याओं का के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो इसका सही जवाब होगा असीमित आवश्यकताएं। अगला क्वेश्चन है कि गृहस्थ, एक मिनट, गृहस्थियों द्वारा खरीदी गई उपभोक्ता वस्तु तथा सेवाओं की औसत कीमतों को मापने वाला एक सूचकांक है। गृहस्थियों द्वारा खरीदी गई उपभोक्ता वस्तुओं तथा सेवाओं की औसत कीमत को मापने वाला एक सूचकांक है। तो जीवन निर्वाह का लागत का सूचकांक, थोक कीमत सूचकांक, मानव विकास सूचकांक और उपभोक्ता कीमत सूचकांक। तो ये हो जाएगा आपका उपभोक्ता कीमत सूचकांक, क्योंकि अगर कोई खरीदारी करती है तो उससे मतलब उपभोक्ता कीमत सूचकांक ही पता चलेगी। तो सही जवाब होगा उपभोक्ता कीमत सूचकांक। अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर की, वर्ष दो हज़ार उन्नीस उन्नीस सौ सतासी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना जो है ये आपका सर विलियम मुइर के द्वारा किया गया था। तो सही जवाब होगा सर विलियम मुइर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जॉन लॉक ने। तो सही जवाब होगा जॉन लॉक ने। अगला क्वेश्चन है कि चौंतीस नंबर, निम्न में से कौन सी संधि यूरोप में साम्यवाद को रोकने के लिए बनाई गई? तो यूरोप में जो है साम्यवाद को रोकने के लिए कौन सी संधि की गई? तो नाटो, जानते हैं कि जिसके लिए कि अभी रूस यूक्रेन वार चल रही है, तो नाटो का गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस भारत में हर वर्ष हर साल में कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 25 जनवरी को। और ये कब से? 1950 से जो है मनाया जाने लगा 25 जनवरी को। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में आयोजित कौपिल मेला किस समुदाय से जुड़ा हुआ है? तो कौपिल मेला जो है उत्तर प्रदेश में लगने वाली है जैन समुदाय से जुड़ी हुई है। तो सही जवाब होगा जैन समुदाय से। अगला क्वेश्चन है कि वर्मी कंपोस्टिंग में संलग्न कुछ मुख्य जीव का नाम है। तो वर्मी कंपोस्ट में जो जुड़ा होता है तो वो केचुआ होता है। तो सही जवाब होगा केचुआ। अगला अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अकोशिकीय जीव है? अकोशिकीय जीव जो है हाँ, तो ये विषाणु होता है, ये अकोशिकीय जीव होता है। तो सही जवाब होगा विषाणु, विषाणु यानी वायरस। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य के मूत्र में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो मनुष्य के, के आ, कौन सा पाया जाता है? तो लैक्टिक एसिड पाया जाता है, याद रखिएगा। एक मिनट एक मिनट, लैक्टिक तो ये आपका दही में पाया जाता है। बहुत आसान है इसको याद रखना। जैसे यूरिन बोलते हैं ना, तो यूरिक एसिड होता है इसमें, यूरिन और यूरिक एसिड। अगला क्वेश्चन है कि सबसे बड़ी धमनी किस नाम से जानी जाती है? तो सबसे बड़ी धमनी किस नाम से जानी जाती है? तो महाधमनी, याद रखिएगा। एरोटा बोलते हैं इंग्लिश में, महाधमनी सही आंसर हो जाएगा। एक मिनट, महाधमनी होगा ना, ऑप्शन डी इज करेक्ट.
एओर्टा। अगला क्वेश्चन है कि पुनर्जनन को पुनर्जनन को घाव भरने की प्रक्रिया के दौरान किस तरह परिभाषित किया जाएगा? तो पुनर्जनन को घाव भरने की प्रक्रिया को किस तरह परिभाषित किया जाएगा? तो सही जवाब जो है इसका संयोजी ऊतक द्वारा नाश हो चुके कोशिकाओं का प्रतिस्थापन प्रतिस्थापन श्वेत रक्त कोशिका द्वारा नशा हो नाश हो चुकी कोशिकाओं का प्रतिस्थापन। इसका नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, एक मिनट रुकिएगा। समान कोशिका द्वारा नाश हो चुकी कोशिकाओं का प्रतिस्थापन। तो इसका सही आंसर जो है सी ऑप्शन हो जाएगा कि समान कोशिकाओं द्वारा नाश हो चुकी कोशिकाओं का प्रतिस्थापन जब होता है उसी को पुनर्जनन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वंशागति का क्रोमोसोमवाद का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो वंशागति का क्रोमोसोमवाद सिद्धांत किसने दिया था? तो ये ध्यान रखिएगा कि शटन बोबोडी ने दिया था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर, शटन बोबोडी। निम्न में से कौन सी दवा एक पीड़ाहारी है? तो पीड़ाहारी यानी दर्द में सो यूज़ किया जाता है, तो ये आप याद रखिएगा। तैंतालीस नंबर है ना, नोवलजिन। नोवलजिन होता है, ये नोवलजिन क्या होती है कि आप सुने होंगे एक पैरासीटामोल, और इसमें पैरासीटामोल और कैफीन का जो है मिक्सचर होता है, तो उसको नोवलजिन कहा जाता है और ये दर्द के लिए यूज़ होता है दवाई। पैरासीटामोल तो सब जानते हैं, उसमें जो है कैफीन मिला के वो नोवलजिन होता है। अगला क्वेश्चन है कि पादपों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान बनने वाला प्रथम अस्थायी उत्पाद क्या है? तो प्रथम स्थायी उत्पाद क्या बनती है? तो ध्यान रखिएगा पायरुविक एसिड बनती है। तो सही सी ये ऑप्शन इसका इसका सही होगा, पायरुविक एसिड। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आपसे विटामिन के रासायनिक नाम पूछता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? फॉलिक एसिड। तो सही जवाब होगा फॉलिक एसिड। अच्छा रासायनिक नाम फॉलिक एसिड बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है कौन सी गैस वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो जानते हैं कि ओजोन परत को के क्षय के लिए कौन सा क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्तरदायी होता है? तो सही जवाब हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला क्वेश्चन है और ओजोन परत को आ, कौन सी क्या बोलेंगे उसको यार, कौन सी रेडियस से जो है बचाती है? तो वो तो वो पराबैंगनी रेडिएशंस बचाती है और ये समताप मंडल में पाया जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सा मूल मात्रक नहीं है? तो मूल मात्रक कौन सा नहीं है? तो ओम जो है ये मूल मात्रक नहीं है बल्कि एसआई मात्रक है। बाकी मीटर सेकेंड एम्पियर टोटल छः होता है, तो उसको ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि समीकरण यू भी बराबर यू प्लस ए टी जानकारी देता है, तो ये किसका सूत्र है? तो ध्यान रखिएगा ये किसका सूत्र है? तो ये वेग समय का एक कार्य, ये सही जवाब हो जाएगा वेग समय का एक कार्य। अगला क्वेश्चन है कि बल का बीमीय समीकरण, बल का बीमीय समीकरण पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा सही जवाब आपका? सी ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि एफ बराबर होता है एम एल टू में एम एल टी पे पावर माइनस टू, सी हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला क्वेश्चन है पचास नंबर कि के डब्ल्यू एच एक डैश की इकाई है, तो ये ऊर्जा की इकाई होती है, तो सही जवाब होगा ऊर्जा। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर की स्पष्ट प्रतिध्वनि तभी सुनाई जा सकती है जब परावर्तन सतह की ध्वनि स्रोत से न्यूनतम दूरी हो लगभग, तो कितनी होनी चाहिए? तो सही जवाब हो जाएगा आपका सत्रह मीटर होती होनी चाहिए, तो सही जवाब होगा सत्रह मीटर। अगला क्वेश्चन है कि जब दूध को बिलोया जाता है तो उसमें से मलाई पृथक हो होने लगती है, यानी मलाई निकालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो आप ध्यान रखिएगा उसको क्या कहते हैं, डेरियो। ऑप्शन आपका ये किस कारण होता है, उसको डेरियो कहते हैं प्रोसेस को जो है ये सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं, और ये घर्षण बल के कारण होता है, तो सही जवाब ये सॉरी घर्षण नहीं, अपकेंद्रीय बल के कारण, एक मिनट, अपकेंद्रीय बल के कारण ये होता है कि सेंटर की तरफ इसका फोर्स लगता है, उसकी वजह से जब आ, देखे होंगे अक्सर, अब तो बहुत कम दिखती है, बट पहले से गाँव घर में वो किसी चीज़ से आ, किसी बर्तन में रख के एक चीज़ से घुमाया जाता है तो साइड साइड मलाई निकलने लगती है, तो वो अपकेंद्रीय बल के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है कि जल का हिमांक बिंदु क्या है? तो जल का हिमांक बिंदु क्या होती है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस होती है, तो सही जवाब होगा जीरो डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर की श्वेत प्रकाश की एक किरण कांच के प्रिज्म पर आपतित होती है, वह प्रकाश वर्ग जो कांच के प्रिज्म से गुजरने पर अधिक विचलित होती है, तो बैंगनी किरण जो है वो सबसे अधिक विचलित होती है और लाल सबसे कम, तो सही जवाब होगा बैंगनी। अगला क्वेश्चन है कि वैद्युत धारा का परिमाण परिमाण मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण, तो वैद्युत धारा किससे मापा जाता है? तो याद रखिएगा आपका सही जवाब हो जाएगा आमीटर से मापा जाता है, तो सही जवाब होगा आमीटर। अगला क्वेश्चन है गैस जो मौसमीय परिवर्तनों को प्रभावित नहीं करता है, तो गैस जो मौसमी परिवर्तन को नहीं प्रभावित करता है, तो सही, तो जल वाष्प जो है ये मौसमी परिवर्तन का नहीं है, तो सही जवाब होगा जल वाष्प। बाकी सब देखिएगा तो कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड से भी गर्मी बढ़ जाती है, तो इस तरह का मतलब ये लोग प्रभावकारी है। और अगला क्वेश्चन है निम्न में से निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का कुचालक है? तो विद्युत का कुचालक प्लास्टिक एक कुचालक होता है, बाकी सब सुचालक है, तो सही जवाब होगा प्लास्टिक। अगला क्वेश्चन है कि बोहर की परिकल्पना के अनुसार स्थिर कक्ष का कोणीय संवेग होता है, तो स्थिर कक्ष का सम, कोणीय संवेग क्या होती है? तो इसका सही जवाब होगा आपका N H upon two pi, तो बी इज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका।
कि N H upon two pi, ये फॉर्मूला होता है। अगला क्वेश्चन है कि चिली सोडा किसका सामान्य नाम है? तो चिली सोडा जो है इसका रासायनिक नाम एक तरह से पूछ रहा है, तो क्या होती है ये? तो ये का सोडियम नाइट्रेट को ही चिली सोडा कहा जाता है, तो सोडियम नाइट्रेट हो जाएगी। इसका फॉर्मूला होता है N A N O N O three, N A N O three होती है। अगला क्वेश्चन है कि साठ नंबर निम्नलिखित में से कौन सा एक पायरिमिडिन क्षार नहीं है? तो पायरिमिडिन क्षारीय नहीं है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका गुआनिन जो है ये क्षारीय नहीं है, ये D N A R N A पाया जाने वाला एक लिक्विड है, याद रखिएगा गुआनिन। अगला क्वेश्चन है कि ई डी टी ए का एक लिंगेड है, तो ई डी टी ए का एक लिंगेड है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका डी हेक्साडेंटल। लिंगेड पूछ रहा है तो ये हेक्साडेंटल होता तो सही जवाब होगा हेक्साडेंटल। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन यानी पुनः जो तो कोका कोला पे में नमक डालने से गैस का निकलना, ये एक भौतिक परिवर्तन, बाकी सब देखिएगा तो वो रासायनिक परिवर्तन है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित धातु तत्व में धात्विक चमक होती है, यानी कौन सी ऐसी धातु है जिसमें धात्विक चमक होती है? तो सही इसका जवाब हो जाएगा आयोडीन। क्या आयोडीन है वो वो धातु होते हुए भी धात्विक चमक उसमें पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कौन एक गैस गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका वायु। बाकी सब देखिएगा तो परंपरागत ऊर्जा स्रोत है जो कि खत्म हो सकते हैं, लेकिन वायु से वो गैर परंपरागत है। अगला क्वेश्चन की सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला जिसमें 80 से 95 परसेंट कार्बन होता है वो कहलाता है, तो उसका क्या नाम है? एंथ्रेसाइट जो है वो सबसे उच्च क्वालिटी की कोयला होती है और इसमें 80 से 95 परसेंट तक कार्बन पाया जाता है, तो ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कि सामान्य पुरुष के शरीर का तापमान कितना होता है? तो सामान्य पुरुष का टेम्परेचर कितना होता है तो वो याद रखिएगा सैंतीस डिग्री सेल्सियस यानी छत्तीस पॉइंट नाइन डिग्री सेल्सियस सही जवाब हो जाएगा। नॉर्मल टेम्परेचर यही होता है। अगला क्वेश्चन है कि स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित थे? तो स्वामी सहजानंद ये आपके बिहार में जो है किसान आंदोलन से संबंधित रहे थे, तो सही जवाब होगा किसान आंदोलन से। अगला क्वेश्चन है कि बिहार किस वस्तु का दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है? तो बिहार में जो याद रखिएगा कि अभ्रक जो है सबसे ज़्यादा बिहार में पाई जाती है और ये दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है, तो अभ्रक हो जाएगा इसका सही जवाब। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर की आत्मनिर्भरता आत्मनिर्भर निधि पीएम स्वनिधि योजना के हाल ही में सफलतापूर्वक कितने वर्ष पूरे हो गए? तो प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर की जो है ये योजना का लगभग अभी आपका तीन तीन साल हो गए, क्योंकि तीन चार साल मान सकते हैं, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब 2020 में ही इसको स्टार्ट की गई थी, तो तीन साल लगा दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत शहर को किस वर्ष तक स्मार्ट सिटी का टैग मिल जाएगा? तो श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत जो कि शहर को किस वर्ष तक स्मार्ट सिटी की टैग मिल जाएगी? तो सही जवाब हो जाएगा आपका 2024 तक इसको लक्ष्य रखा गया, तो 2024 सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मानक यामोत्तर रेखा पाँच राज्यों से होकर गुजरती है, इनमें से कौन सा उन पाँच राज्यों में नहीं है? तो याद रखिएगा भारतीय यामोत्तर यानी इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन मेरिडियन से गुजरती है ये आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश भी आती है, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, उड़ीसा, ये सॉरी उड़ीसा और छत्तीसगढ़ आती है, तो इसमें बिहार नहीं आता, तो सही जवाब होगा बिहार। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को लिखने वाले सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो जानते हैं कि पहला आ, मतलब अध्यक्ष तो पहले सच्चिदानंद सिन्हा बने थे जो कि अस्थायी थे, बाद में राजेंद्र प्रसाद बने जो कि अस्थायी थे संविधान सभा के, और उपाध्यक्ष पूछा जा रहा है तो वो बने थे एच सी मुखर्जी, जिसका कि पूरा नाम I think Harendra Kumar Mukherjee है, तो एच सी मुखर्जी कहा जाता है इन्हीं को, तो ये सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता से पूर्व भारत में गरीबी की अवधारणा पर चर्चा करने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति कौन थे? तो याद रखिएगा कि क्रांतिकारी मतलब आ, क्रांति टाइम पीरियड में ही जो है ये गरीबी के बारे में आ, किसने आ, पहले अति इसके बारे में बताया था, तो Dada Bhai Naoroji, I think option में भी यही होगा, तो दादा भाई नौरोजी जो इसका सही जवाब हो जाएगा, जो कि आज़ादी से पहले गरीबी के बारे में मापा था, शायद I think उसका जो पर इनकम पर कैपिटा इनकम था वो बीस रुपये I think था। अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र के पहले महासचिव इनमें से किस देश से संबंधित थे? तो संयुक्त राष्ट्र के पहले महासचिव जो थे वो किस देश के बने थे? तो वो आ, याद रखिएगा कि नॉर्वे के थे, तो सही जवाब हो गया नॉर्वे देश से थे। और अगला क्वेश्चन है कि इनमें इनमें से किस शहर में अंग्रेज पुलिसकर्मियों द्वारा घेर लिया जाने पर स्वतंत्रता संग्राम सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद ने स्वयं को गोली मार ली थी? तो कौन से जगह पे जो है चंद्रशेखर आज़ाद ने स्वयं को गोली मार ली थी? तो इलाहाबाद में, तो सही जवाब होगा इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में विधिपूर्ण शासन रूल ऑफ लॉ का विचार इनमें से किस संविधान से लिया गया? तो ये कहाँ से लिया गया था रूल ऑफ लॉ? तो ध्यान रखिएगा ये आपका ब्रिटेन, ब्रिटिश से ही लिया गया था, यानी ब्रिटेन से ही लिया गया था, तो सही जवाब हुआ ब्रिटेन। मतलब जो अंग्रेज़ के टाइम पीरियड में जो चीज़ें अच्छी थी, जैसे कि 1935 का अधिनियम देख लीजिएगा, जो चीज़ें उनमें अच्छी जो कानून थी उसको रख लिया गया, बाकी जो तानाशाह वाला था उसको हटा दिया गया। अगला क्वेश्चन है कि सोमोगो, सोमगो झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सोमगो झील जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सही जवाब होगा आपका सिक्किम में ये झील पड़ती है, तो सही जवाब होगा सिक्किम। अगला क्वेश्चन है कि अठहत्तर नंबर, भारत के सबसे कम आयु के शतरंज ग्रैंड मास्टर होने का रिकॉर्ड इनमें से किसके नाम पर दर्ज है? तो याद रखिएगा ये कौन थे, ये कौन है? तो डी गुकेश, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा डी गुकेश। अगला क्वेश्चन है कि नवासी नंबर, सर्व शिक्षा अभियान डैश वर्ष तक की आयु वर्ग के सभी बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने की दिशा में उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। तो याद रखिएगा ये छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए मतलब मुफ्त शिक्षा का व्यवस्था किया गया। और ये कब लागू की गई थी? तो ये दो हज़ार एक दो में की गई थी, अटल बिहारी वाजपेयी की उस समय सरकार थी। और इसको मौलिक अधिकार में कब बनाया, याद ध्यान रखिएगा कि ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अक्सर पूछता है कि मौलिक अधिकार जो है, शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार कब बना था? तो वो छियासवें छियासवां संविधान संशोधन के थ्रू बना था, छियासवां संविधान संशोधन, यही पूछेगा आपसे। अगला क्वेश्चन है कि राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है वो आपका राज्य में राज्यपाल करता है और केंद्र में जो है वो तो जानते ही राष्ट्रपति किया जाता है, राष्ट्रपति द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के पर्यावरण मंत्रालय के अधीन भारतीय वन सर्वेक्षण किस शहर में स्थित है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण का जो मुख्यालय है ये कहाँ पड़ती है? तो आपका देहरादून में पड़ती है। तो यही चीज़ इसमें बतानी थी, देहरादून में ये पड़ती है। और अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ है, तो मोहनजोदड़ो शब्द का जो अर्थ होता है वो मृतकों का टीला एक शाब्दिक अर्थ होता है, ये भी कई बार पूछा है, तो सही जवाब अच्छा क्वेश्चन है, मृतकों का टीला इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन से कौन भारत आए थे? तो ये ह्वेनसांग, याद रखिएगा ह्वेनसांग, ये भी ह्वेनसांग आए थे। और इसकी एक किताब पूछी जाती है अक्सर कि इसमें ह्वेनसांग ने की कौन सी किताब थी, तो याद रखिएगा थोड़ी सी चाइनीज किताब की नाम है सी यू की, सी यू की, ये इनकी किताब का नाम था ह्वेनसांग के। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जर्मनी जमीनी स्तर पर खेल संस्कृति को पुनर्जनन करने के लिए, ये पुनर्जीवित करने के लिए खेल एवं युवा मामलों के मंत्रालय द्वारा वर्ष 2018 में इनमें से कौन से कार्यक्रम शुरू किया गया था? तो याद रखिएगा कई सारी योजनाओं को मिला के खेल जगत में एक नई योजना खेलो इंडिया कार्यक्रम चलाया गया, तो सही जवाब होगा खेलो इंडिया कार्यक्रम जो कि 2018 में चली है। अगला क्वेश्चन है कि महाद्वीप और उनमें स्थित सबसे बड़े देश क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? यानी तो इसका सही जवाब जो है वो आपका हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका अमेरिका का जो है ब्राज़ील, क्योंकि अपना देश जो है क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सातवां स्थान पर आता है, ब्राज़ील जो है सही जवाब इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो कि आपका मैथ रीजनिंग का है, तो इसको हम लोग बाद में देखेंगे, अभी फ़िलहाल हम लोग जीएस का ही प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो इसमें आपका कुछ कुछ साइंस और नॉर्मल जी के आर्ट्स का क्वेश्चन दोनों था, तो इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहिएगा। आगे का सेट देख देखिएगा, कुछ दिन में आ जाएगा, और इससे पहले वाला देख लें तो अच्छी बात है, अन्यथा उन्हें भी पूरा कर लीजिएगा।